श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। शिव, शिव तत्व यानी पंचमुखी, पंचवक्त्र। शिव के पांच मुख में चार मुख चारों दिशाओं को देखते हैं और एक मुख जो है अखंड ब्रह्मांड को देखता है, जिसको सांब सदा शिव कहते हैं। एक मुख उमा के साथ विराजमान है, जिस तरफ शिवलिंग के नीचे का अर्घा होता है, योनि होती है, वहां पर महादेव की पूजा उमा के साथ होती है, दुर्गा के साथ होती है, जो कि एक प्रकृति का सिंबल है, सिंबलिज्म है। उसी तरीके से जो ईस्ट फेस है वो सद्योजात माने जाते हैं, सद्योजात शिव। जो साउथ फेस है उसको हम लोग Bhairava भी बोलते हैं, अघोर मुख। और जो वेस्ट फेसिंग है उसको नंदी मुख माना जाता है। नंदी मुख का मतलब होता है कि भक्ति भाव से जो सदाशिव की पूजा करते हैं, पीले वस्त्र पीले फूल से, वो हो गए तत्पुरुष। तो सांब सदाशिवाय नमः, उमा महेश्वराय नमः, ओम सद्योजाताय नमः, ओम अघोराय नमः, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। तो पांच मुख के शिव उमा के साथ जब विराजमान होते हैं तो वो इस पृथ्वी के, इस प्रकृति के एक सिंबल के रूप में पूजे जाते हैं। और सबसे श्रेष्ठ महादेव की जो पूजा है <clears throat> वो इनको ही माना जाता है। तो महादेव के कई मंत्र हैं, जिसमें सबसे जो ज़्यादा चलने वाला मंत्र है, जो सबसे ज़्यादा लोग जिसका प्रयोग करते हैं, वो ओम नमः शिवाय है। लेकिन आप थोड़ा सा अगर आध्यात्मिक हैं तो आपको पता चलेगा ओम नमः शिवाय जो मंत्र है उसका जाप नहीं करना चाहिए। पहला विषय है कि ओम मंत्र महामंत्र है। ओम मंत्र में काफ़ी शक्ति है। पहले भी आप लोगों को मैंने बताया था कि ध्यान के बाद आज के दिन में आप देखेंगे कि जितने यूट्यूब पे या फिर जो नए नए जो बाबा हैं जिनकी कोई गुरु पद्धति नहीं है वो ध्यान करवाएंगे, योग करवाएंगे, उसके बाद ओम का उच्चारण करेंगे। तो ये बिल्कुल ही अनुचित है और ओम का उच्चारण ऐसी स्थिति में नहीं होना चाहिए जहाँ पर आपका शरीर जो है वो किसी तरीके के क्षति को या किसी आघात को झेल ना सके, क्योंकि ओम खुद में बहुत पावरफुल वाइब्रेशन है। तो पहले तो ये हो गया कि नमः शिवाय का जाप करें। नमः शिवाय प्रणाम मंत्र हुआ, मतलब महादेव को आप जब प्रणाम करते हैं तो महा नमः शिवाय, मतलब किसी को भी आपने प्रणाम किया तो नमः शिवाय, तो वैसे नमः शिवाय का जाप आप कर सकते हैं। लेकिन उससे बढ़िया होता है कि सिर्फ एक शब्द का आप जाप करें, वो है शिव। शिव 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 शिव, ऐसे अगर आप जाप करते हैं तो उसका महात्म्य जो है वो नमः शिवाय से ज़्यादा है, क्योंकि नमः शिवाय बिना बीज का पूर्ण मंत्र नहीं होता है। लेकिन शिव खुद में नाम जो है, नाम का जो स्मरण है, उसका एक अपना प्रभाव होता है। तो नमः शिवाय के जगह शिव शिव जाप करने से ज़्यादा लाभ होता है। आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो पशुपतिनाथ जी का मंत्र है, ठीक है। तो इसको जाप करने के लिए जो गृहस्थ हैं वो चार माला करेंगे, ठीक है, और जो साधक हैं वो सवा घंटा तक इनका जाप करेगा। सवा घंटा से कम इनका जाप नहीं होता है। तो ओम नमः शिवाय में क्योंकि ओम का उच्चारण अधिकार के साथ होता है, मतलब ओम आपको अधिकृत होना चाहिए, यानी यज्ञोपवीत आपका होना चाहिए। यज्ञोपवीत का भी अपना एक समय निर्धारित है। अगर उस समय के अंदर, उस आयु के अंदर आपका यज्ञोपवीत नहीं होता है तो यज्ञोपवीत के बाद आपको प्रायश्चित करके ओम का उच्चारण करना चाहिए, ठीक है। तो ओम को बहुत बड़ा दर्जा मिला हुआ है, इसीलिए जो कुछ नहीं कर सकते हैं महादेव की पूजा में वो सिर्फ शिव नाम का जाप करेंगे, शिव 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 शिव, ठीक है। अब आते हैं पशुपतिनाथ जी के मंत्र पे, जिसको पशुपति अस्त्र भी बोला जाता है। ओम अस्य श्री पशुपातास्त्र मंत्रस्य ब्रह्म ऋषि गायत्री छंदा पशुपातास्त्र देवता सर्वोपद्रव समनाथे जपे विनियोग।
ये विनियोग है, मतलब हाथ में जल लेकर के बाबा का आप आवाहन करेंगे, ठीक है। अच्छा, इतना जो मैं आपको ओम के बारे में बता रहा हूँ ये इसलिए बता रहा हूँ कि जो मंत्र मैं आपको अभी दे रहा हूँ ये वैदिक मंत्र है, ये हमारा साबर मंत्र नहीं है। साबर में ओम का प्रयोग होता है, ओम का प्रयोग होता है, ओम का नहीं, ओम का प्रयोग बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन जो मूलभूत रूप से प्योर साबर मंत्र है उसमें आप देखेंगे कि ओम का प्रयोग अंत में जब बीजाक्षर का आवाहन होता है ना तभी होता है, नहीं तो ओम का प्रयोग उसमें भी बहुत देखिएगा कम करते हैं हम लोग। तो आपने विनियोग कर लिया, जल लेके गिरा दिया, ठीक है। उसके बाद ओम हुम फट हृदयाय नमः, तो दाहिने हाथ से हृदय का स्पर्श करेंगे। ओम क्लीम हुम फट सिर से स्वाहा, सिर का स्पर्श करेंगे। ओम पशुम हुम फट सिखाया वसठ, शिखा का स्पर्श करेंगे, मतलब टीक। ओम हुम हुम फट कवचाय हुम, दाहिने हाथ को बाएं कंधे पे रखेंगे, बाएं हाथ को दाएं कंधे पे रखेंगे। ओम फट हुम फट नेत्राय वसौट, मतलब मिडिल फिंगर को थर्ड आई या पीनियल ग्लैंड पे और रिंग फिंगर और इंडेक्स को दोनों नेत्रों पे रखेंगे। ओम श्लिम पशुम हुम फट अस्त्राय फट, तो बाएं हथेली को अपने की तरफ देखते हुए राइट हथेली के दो उंगली से उसको तीन बार उसके चारों तरफ रोटेट करके और उसके बाद लेफ्ट हथेली पर ताली बजाएंगे, ऐसे तीन बार, तो अस्त्राय फट हो गया। उसके बाद हाथों को प्योर करेंगे। ओम हुम फट अंगुष्ठाभ्याम नमः, तो इंडेक्स फिंगर को थंब के रूट से स्पर्श करते हुए टिप तक ले जाएंगे। इसके बाद जितने भी उंगलियों का मंत्र करेंगे तो थंब को हम लोग उस फिंगर के रूट से टिप तक लेके जाएंगे। ओम स्लिम हुम फट सिर तर्जनीभ्याम नमः, ओम पशुम हुम फट मध्याभ्याम नमः, ओम हुम हुम फट अनामिकाभ्याम नमः, ओम फट हुम फट कनिष्ठकाभ्याम नमः, और अंत में ओम श्लिम पशुम हुम फट करतल पृष्ठाभ्याम नमः। तो दोनों हाथ को जैसे हाथ धोते हैं तो कैसे हाथ मलते हैं वैसे ही स्पर्श कर लेंगे। इसके बाद पशुपति नाथ जी का ध्यान करेंगे। तो ध्यान कैसे करेंगे, तो मैंने आपको बताया कि पांचों मुख का हम ध्यान करेंगे। सबसे पहले सबसे ऊपर वाले मुख का ध्यान करेंगे और बोलेंगे ओम सदाशिवाय नमः। फिर जिस तरफ योनि है, अर्घा है, उस तरफ का ध्यान करेंगे, बोलेंगे ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। ठीक है। फिर ईस्ट की डायरेक्शन में जो मुख देख रहा है महादेव का, उसको देख के बोलेंगे ओम सद्योजाताय नमः। फिर Bhairava मुख साउथ जो है उसके तरफ देख करके बोलेंगे ओम अघोराय नमः। फिर जो वेस्ट की तरफ मुख है उसके तरफ ध्यान करके बोलेंगे ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। इतना करने के बाद जो मूल मंत्र है उसका जाप करेंगे ओम श्लीम पशुम हुम फट, ओम स्लिम पशुम हुम फट, ओम स्लिम पशुम हुम फट। ठीक है, इसका जाप वैसे ही होगा। जो गृहस्थ हैं वो चार माला और जो साधक हैं वो सवा घंटा। आज के लिए इतना ही। जिनको पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है वो मेरे WhatsApp number nine four three one one eight eight five eight five से जुड़ सकते हैं। इसमें sadhna का जो शुरुआती विधान है वो हम आपको सिखाते हैं। जिनको डायरेक्ट बात करना है वो call me for app download करिए, उसमें Rudranath at C M four search करेंगे तो आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। W W W Aghor Tantra Rahasya dot com है मेरा वेबसाइट, उसमें भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। भगवान पशुपतिनाथ आप लोगों का मार्गदर्शन करें, आपको अनंत यशस्वी बनाए, ऐसी मेरी प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।